इंदौर शहर में बीते करीब तीन महा से कोरोना महामारी पैर पसारे हुए है और अभी भी हर दिन कोरोना के संक्रमित मरीद शहर में निकल रहे हैं ऐसे में जागरुकता अभ्यान भी आर्ट के माथ्यम से इंदौर में चारी है इसकरम में आर्टिस्ट साहिल लहरे की टीम दौरा कोरोना से जागरुकता के लिए एक आर्ट वर्क किया गया जहां यातयात प्लिस के सहियोग से मंगल वार को जागरुकता अभ्यान चलाये गया जिसके शिरुआत रीगल चौराहे से आला पुलिस अधिकारियों की मौचूद्गी में की गई, जींस के कपड़ों के छोटे-छोटे टुकडे से बने आर्ट वर्क को 20 कलाकारों ने बनाया। आर्टिस्ट साहिल लहरी और यादायत पुलिस अधिकारियों माकांद चौधरी ने बताया कि इंदोर शहर के विभिन चौराहों और प्रमुक मार्गों पर इस आर्ट वर्क को प्रदर्शित किया जा रहा है, जिसमें एक बच्चा हाथ जोड़कर मास्क पहने हुए, सभी से मास्क पहनने की गुशारिश करता दिखाई दी रहा है, इसी तरह शहर में जागरुकता अभ्यान चलाया जा रहा है तो आप लोग भी मास्क पहन के ही निकलिए, तो बनाने में टोटल दस दिल लगा है, जो टैनिम जीन्स होता है, लोग अधिकतर लोग आपने देखा होगा, इंटरनेट वगेरा पे, सोचल मेडिया पे, की पैंसिल से बनाते हैं, कलर से बनाते हैं, लेकिन हम लोगों ने इ पनी है, एक आर्ट को क्रेटिव दिखाने के लिए, ट्राफिक पुलिस जागरूपता को लेकर नाइन अभियान चलाती है, और हमारे सास में आज जो सहिल लहरी हैं, आतारास्ती इस तर के आर्टिस्त हैं, उन्होंने कई सारे पहले भी वर्लेकार्ट तक बनाएं, हमने दे कर रहा है, तो हम लोग यह चाहते हैं कि ट्रैफिक नियुमों के साथ साथ हम इस बात को लेकर भी चले की कोरोना भी खतल नहीं हुआ है, और हमारे जोर शहर में इसका संकुरान सर्मादिक राहा मज़े तो आप अवेर्नेस की बहुत आवश्यक्ता है, लोग कई बार देख अवेर्नेस के प्रोग्राम बेवेने चौराहों पर चलाएगी, और उद्देश यही है कि हम कोरोना से अपने आपको बचाओ करें और अपने परिवार को और अपने शहर को बचाओ कर सकें और सुरक्षित रख सकें